सरकार लाई है विद्यार्थियों के लिए डिजिटल लाइबरी, बच्चों के उज्जोल भविश्य के लिए बिहार सरकार है सदा अगरसर और तयार कक्षा एक से कक्षा बारा तक के सभी पाठे पुस्तक पूरक सामगरी एवं विडियो अब शिक्षा विभाग बिहार सरकार द्वारा विक्सित पोर्टल पर है उपलब्ध अध्यन सामगरी देखने के लिए bepclots.bihar.gov.in पर विजिट करें अथ्वा एंड्रोइड मुबाइल पर गूगल प्रे स्टोर से e-lots आप डाउनलोड करें शुक्षकों, अभी भावकों एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस e-library का अधिक से अधिक लाब उठाएं और अपनी पढ़ाई जारी रखें हलो बच्चों, कैसे हैं आप? जैसा कि आपको पता है कि स्कूल बंध होने के कारण हम अपनी पढ़ाई दूरदर्शन के माध्यम से कर रहे हैं और हमारे लिए क्लास 3-5 की पढ़ाई प्रति दिन दोफर 4 बजे से 5 बजे तक शुरू हो चुकी है हमें क्या करना है कि रोजाना समय पर अपनी पेंसिल और कौपी के साथ मेरा दूरदर्शन मेरा विद्याले कारे करम में शामिल होना है जहां हम नई नई चीजे सीखेंगे वह भी मनोरंजग तरीके से तो तयार हैं आप सब? तो बच्चों आज हिंदी की क्लास में फिर खुलेगा कहानियों का खजाना और हम लोग देखेंगे एक कहानी जिसका नाम है रमा के तारे उसके बाद गलती माफ सुधारों तो सही गेम के माध्यम से हम लोग वाक्यों में गलतीयों को ढूंड कर सुधार ना सीखेंगे और फिर सीखेंगे पर्यायवाची शब्दों के बारे में उसके बाद गनित की क्लास में हम लोग एक नई संख्या के बारे में समझेंगे फिर एक खेल खेलेंगे धूम और खेल खेल में संख्याओं के इस्थानिय मान को समझेंगे फिर पढ़ाई करेंगे भिन के प्रकार की फिर सुनेंगे अंग्रेजी में एक कहानी जिसका नाम है What do you want to be? और सबसे अंत में चलेंगे पटना का संजय गांधी जैवी कुद्यान और देखेंगे जूशो तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई के साथ हेलो दोस्तों वक्त हो गया है खेल खेल में कुछ सीखने का आमारे इस प्रोग्राम थोड़ी सी मस्ती थोड़ी सी पढ़ाई के साथ चलिए क्या सीखेंगे आज? सही जवाब रोज की तरह ही हम हिंदी और गड़ित सीखेंगे और हम शुरूवाद किस से करेंगे? हिंदी की एक प्यारी सी कहानी सुरेंगे और उसके बाद कुछ मज़िदार खेल भी खेलेंगे अगर आप तयार हैं तो मैं कहानी शुरू करूँ लाखों में एक हूँ मन लाखों में एक तू लाखों लाख है महारत वासी मैं लाखों में एक हूँ सुन ले मेरी बाद जरा और हो जा मेरे संग तू मुफ्त किताबे मुफ्त में खाना पर शिक्षा में देर है स्कूल निकली गाओं गाओं में फिर भी क्यों अंधेर है मुफ्त किताबे मुफ्त में खाना पर शिक्षा में देर है स्कूल निकली गाओं गाओं में फिर भी क्यों अंधेर है गाउं गाउं मर गली गली में मा बाबा से बात करो, क्या सब बच्छे शाला जाते गर गर जाके बता करो, लाखों में एक हूँ, बन लाखों में एक तू। क्या बात है मज़ेदार और जानदर? समजदार, हवादार, दुकानदार बिट्टू, गाने का तो तुमारे इन शब्दों से कोई नाता वाता तो है नहीं, ये क्या उल्टा पुल्टा बोल रही हो? अरे काका, काकी ने शब्द बोले दार प्रत्य लगा कर, तो मैंने उन्हें आगे बढ़ा दिया। लेकिन कुछ-कुछ बाते अच्छे से सुनाई नहीं दे रही थी, ये आ गई सुधा उस तारे पर ना जाने और क्या-क्या। अच्छा वो? मुझे याद आया, पता है काका, रात में मुझे सपना आया था कि मैं और मेरी सहेली सुधा तारों में पहुच गए हैं और हम एक से दूसरे तारे पर छलांग लगा रहे हैं। क्या बात है बिट्टू, सपना तो बढ़िया देखा तुमने, अच्छा इसी बात पर तारों से जुड़ी एक कहानी सुनोगी। मुझे पता था कि आपके कहानियों के खजाने में इस बात पर भी एक कहानी जरूर होगी। तो बिट्टो के काका सुना दीजी एक कहानी। अरे तुम दोनों ने तो मेरी सारी बाते पहले ही समझने लगी हो। तो आज कहानी के खजाने से निकली है एक कहानी जिसका नाम है रमा के थारे प्रथम बुक्स एक छोटी सी लड़की थी रमा रमा को कान में पहनने के बूंदे बहुत पसंद थे हर कोई उसे तौफे में कान के बूंदे ही देता उसके पास लाल बूंदे, नीले बूंदे, हरे बूंदे यानि इंद्रधनुष के सभी रंगों के बूंदे थे और फिर रमा के जन्दिन पर दादी मा उसके लिए क्या लाई दादी मा रमा के लिए बहुत प्यारे हीरों के बूंदे लाई जो एक्तम तारों जैसे चमकते थे रमा को बूंदे बहुत पसंद आए उसने पूछा ओख दादी आपको इतने प्यारे तारे कहां से मिले उस रात आकाश में तारे नहीं दिख रहे थे दादी मा ने आकाश की तरफ इशारा किया देखो मैंने आकाश के सारे तारे तोड लिए और उनमे से सबसे अच्छे तारों से तुम्हारे बूंदे बनवा लिये दादी मां बोली दादी की बात सुनकर रमा बहुत दुखी हुई तिम तिम तारे जिल मिल तारे कहाँ छुप गय हो तुम सारे आओ प्यारे तारों आओ आकाश में दिये जलाओ रमा ने दुखी होके गाया रात को सोते हुए रमा ने अपने बूंदे निकाल कर तक्ये के नीचे संभाल कर रख दिये उसे आशा थी कि कोई परी तारों को वापस आकाश को लोटा देगी आधी रात को रमा को एक सुन्दर सपना आया सपने में एक सुन्दर परी आई और रमा से बोली चिन्ता मत करो रमा मेरे पास आकाश के लिए हजारों नए तारे है रमा जाग गई और मालूम है उसने क्या देखा पूरा आकाश तारों से जगमगा रहा था रमा ने अपने बून्दे दुबारा पहने और उसकी आखे चमक उठी तारों की तरह रमा अब बहुत खुश है क्या बात है काका बहुत ही सुन्दर कहानी थी सच में बिट्टू तुम्हें पता है तुम्हारी काकी को भी पहले कानों में तरह तरह के बून्दे पहनने का बहुत शौक था अच्छा काका मुझे तो कभी नहीं बताया काकी ने मुझे तो मेले में उस दुकान से सरपट दूर ले जाती है काकी जहां बाले और जुमके रखे हों कितने ही तो रखे हैं घर में तुम्हें पहनने का शौक है नहीं बिलकुल पस इकठा करने का शौक है तो बच्चों आपने और आपके घर के बाकी लोगों ने भी कहाने सुनी और समझी होगी तो आप उनकी मदद से कुछ प्रश्णों के उत्तर सोचिए, अपनी कॉपी में लिखिए और किसी को बताईए तो पहला प्रश्ण है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं और कौन-कौन से दूसरा सवाल है कि आपको क्या का करना पसंद है तीसरा सवाल है, आपको कैसे सपने आते हैं, किसी एक सपने के बारे में आप बता सकते हैं बिट्टू की काकी, कहानी तो हमने सुन ली, आज आगे क्या करने वाले हैं? बिट्टू के काका, आज तो जो भी करना है आगे वो बिट्टू ही करवाएगी काका, समय हो गया है खेल का तो आज कौन सा खेल खेलेंगे? काका आज खेलेंगे खेल गल्ती माफ सुधार तो सही अच्छा जिसमें गल्तियां सही करने पर लड़की सीडियां चड़ती है हाँ काकी वही तो शुरू करते हैं खेल शुरू करते हैं गल्ती माफ सुधार तो सही हाँ जी आपको गल्तियां सुधार नहीं हैं तो सुधारों तो जाने, चलिए तो खेद शुरू करें नीचे दिये हुए वाक्यों में गलतियां है उन्हें सुधारें हां, मैं समझ गए बच्चों, आपने भी समझ लिया न? इस वाक्यों में कुछ गलतियां है और उन्हें हमें सही करना है तो नीरच को अमरूत के पेड़ पर चड़ने में मज़ा आता है वह अमरूत तोड़कर सबूकेस लिए लेकर आता है ये तो गलत लिखा हुआ है सब के लिए लेकर आता है हाँ, अब देखेगा हम सही करेंगे तो ये लड़की सीड़िया चारना शुरू हो जाएगी देखे, अब देखे, क्या ये सही है अरे, एक शब्द भी और गलत है ये सही है, अब देखे हम, तो हमने एक शब्द सही किया इसलिए लड़की सिर्फ एक ही सीड़ी चड़ पाई है चलिए, तो आगे चलते हैं, ध्यान से एक वाक्य में दो गलतिया है मेरे पिताजी किसान है वह रोज खेत में हल चलाते हैं हम, चलाते हैं तो ये तो कोई सवाल पूछ नहीं रहा है अगर सवाल नहीं पूछ रहा है तो यहाँ पर ये चिन्न क्यों है तो इसे पदलना होगा हम और ये भी गरण लिखा हुआ है मेरे हम अभी देखें मेरे पिताजी किसान है वह रोज खेत में हल चलाते है अभी ठीक हो गया ना देखें सही करके हम आगे चलते हैं समीर रोज अपना स्कूल जाता है उसकी बहन पढ़ाई में उसकी मदद करती है हम पढ़ाई में उसकी मदद करती है ये गलत लिखा हुआ है हम आप देखते हैं क्या ये सही है अरे ये तो गलत है अच्छा हाँ समीर रोज अपने स्कूल जाता है यह होगा हम्म अब सही होगा अरे वाह आगे चलते हैं ओ मुझे मिले हैं असी गुण अरे वाह अरे मेरी ट्रॉफी तो गिर गई तूड़ गई इसका मतलब असी अंक काफी नहीं है इसलेट मुझे ट्रॉफी नहीं मिली अगर मैंने सही कर दिये होते तो की बार करेंगे तो बिट्टू कितनी सीडियां चड़ पाई वो खेल वाली लड़की अरे काकी अपने मु मिया मिठ्टू क्या बनू मैं अच्छा बिटिया हाँ बिट्टू को अब धीरे धीरे शब्दू की मात्राएं पता चलने लगी हैं सोच सोच कर सही जवाब दे दे बिट्टू अरे वाह तब तो बहुत अच्छा है बिट्टू कम से कम लिखने में कम गलतियां करेगी हां काकी आप दोनों ने जो खेल खिलवाए हैं उनमें मात्राओं वाले खेलों से बहुत चारी मात्राओं की गलतियों के बारे में पता चलने लगाया मुझे बहुत ये समान अर्थों वाला एक खेल खेले हैं। समान अर्थों वाला मतलब? समान अर्थ वाले का मतलब शब्द तो अलग-अलग हैं, लेकिन उनका अर्थ एक ही होता है। अच्छा परियावाची। अच्छा बिट्टू, तुम्हें तो प्रयायवाची शब्द भी पता है, इसी को तो कहते हैं समान अर्थों वाले शब्द अरे तो सीधा सीधा बोली है ना बिट्टो के काका कि प्रयावाची शब्दों की बात कर रहे हैं इतना घुमा फिरा कर क्यों बोल रहे हैं क्योंकि कई बच्चों को प्रयावाची का अर्थ पता नहीं होता इसलिए घुमा आकर बताना जरूरी है हम ये बात तो काका आपकी बिल्कुल सही है मैंने कई बच्चों को पर्यावाची रटते हुए देखा है क्योंकि उन्हें पर्यावाची होते क्या हैं यही पता नहीं होता और हमारे टीवी देख रहे दर्शक भी इस बात पर जरूर ध्यान दे रहे होंगे अच्छा तो आप खेल शुरू कर सकते हैं हाँ हाँ बिल्कुल खेल शुरू करते हैं शब्द ज्यान समानार्थी तो आप जानते ही हैं कि इस खेल में हमें क्या करना है हम सही समझा बच्चों आपने इस खेल में हमें समानर्थों वाले शब्दों को ढूरना है तो चलिए खेल शुरू करते हैं समानर्थ वाले शब्दों की जोड़ी बनाईए जी हाँ समानर्थ वाले शब्दों की जोड़ी बनानी है आख आख का समानर्थ वाला शब्द है नयन भावना इक्षा लगा कर देखते हूं फूल का सुमन अरे रे इच्छा नहीं सुमन घर का शायद ग्रह आप देखूं क्या ये सही है बच्चों आप भी देखिये क्या ये सही है ये आप ब्रेही है तेंक यू आगे चलते हैं हम् पवित्र पवित्र का समानर्थ वाला स्वक्ष क्या ये हो सकता है चलिए लगा कर देखती हूँ मा मा का ये है शायद अरन्य परिवार का अरे अरन्य महा भी पहुँच क्या नहीं नहीं परिवार का खानदान ये जाएगा यहाँ जंगल का जंगल का शायद अमबा अभी देखें क्या ये सही है आप भी देखते चाहिए बचो क्या मैं सही लगा रहे हूँ क्या कुछ गलत है अभी तो मैं ऐसे देखती हूँ क्या ये ठीक है ये तीन गलत है तो बचा नूतन अकलुष अकलुष सायद पवित्र का होता है और अमबा शायद मा का होता है और अरण्य शायद जंगल का होता है अभी देखे देखा आगे चलते है पानी पानी का स्वच रास्ता सेवक रख सलिल किस्मत भाग्य का किस्मत होगा निर्मल का नहीं पता दास सेवक ये दोनों समानरत वाले शब्द है अब निर्मल का होगा स्वक्ष हाँ ये सही है निर्मल मतलब स्वक्ष होता है पानी का सलिल क्योंकि रख्त तो खून को कहते है और रास्ता तो रास्ता होता है तो सलिल ही होगा शायद देखें क्या ही सही है आगे बढ़ते हैं अरे वाह मैंने लगबग सारे सही किये हैं लेकिन एक बार बहुत सारी गलतिया हो गई हैं एक बार तो मैंने तीन गलतिया करी हैं कोई बात नहीं आगे फिर कभी खेलूंगी कैसा लगा ये खेल बिट्टू की काकी बिट्टू के काका, खेल तो सच में थोड़ा सोच समझ कर खेलने वाला था हाँ काका, इसमें तुरंट पता चल रहा था कि कौन सा शब्द हमने गलत चुना है बढ़िया खेल था यह बिट्टू के काका, का ढूंडे जा रहे है अरे बिट्टू के काकी, हमरा मोबैलवा हिरा गिया है हिरा गिया है मतलब अरे उतो काला रंका था, हरा रंका थोड़े ही था तुमको तो कुछो नहीं बुझाता है, हम कह रहे हैं के मोबैलवा भुला गिया है अरे बिट्टो के काका, आज आपको का हो गया है? कभी कहते हैं हरा हो गया, कभी कहते हैं भूरा हो गया है धत तेरी की, सच्ची कहूं के कुछो हो गया है हमको तो यह पता ही नहीं कि तुमको हिराया और भुलाया समझ में ही नहीं आ रहा है तो मोबैलवा कहां मिलेगा भेर, आपको कुछ तो समझ में आया अब जल्दी से बताईए कि क्या हुआ अरे भाग्यवान मैं तो इख कह रहा था कि मेरा मोबैलवा कहीं मिल नहीं रहा है कहीं खो तो नहीं गया क्या हुआ काका क्या समस्या आ गई अरे बिट्टू, तुम्हारी काकी को पता नहीं क्या हो गया, क्या अनाप्षना बोले जा रही है अब देख लो बिट्टू, बोल तुम्हारे काका रहे हैं और मुझे कहते हैं कि मैं अनाप्षना बोल रही हूँ अरे, आप दोनों रुकिये, कहीं आप मोबाइल तो नहीं तलाश रहे हैं? हाँ हाँ, वही तो इनका मोबाइल खो गया है काका, मोबाइल तो मेरे पास है मैं कुछ शब्दों के अर्थ खोजने के लिए आपका मोबाइल देख रही थी जल्दी से दे बिटिया, कहां है हमार मोबेल वा? बिटिया, ये बताओ कि तुमने कौन-कौन से शब्दों के अर्थ धूंडे मैंने आज सीखा कि एक शब्द है गुम होना जिसे हम हिराना भी बोलते हैं, भुला गया भी बोलते हैं और खो गया भी बोलते हैं वा बिट्टू, बहुत बढ़िया से समझाया तुमने अपने काकी को बिटिया, कुछ और शब्द पूछो ठीक है काकी, पूछती हूं लेकिन इसका जबाद टीवी देख रहे बच्चे देंगे और हम कल के शो में इस पर बात करेंगे भकवाना, बकलोल, भीतर गुनिया शब्दों के अर्थ किसी से पूछिए और लिख कर रखिए कल आप से फिर मिलेंगे बाई बाई कल देंगे हुआ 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 करा करी प्योण हुआ हुआ है आज की कहानी तो मुझे बहुत ही पसंद आई कभी-कभी कुछ कहानिया ऐसी होती है जो दिलकुछ हो जाती है यह कहानी मुझे इसी तरह की लगी आपको आज की कहानी कैसी लगी? अच्छी लगी? तो आपके उसे कॉपी में नोट किया? भाईवा चलिए यह कहानी जरूर अपने दोस्तों को जाकर सुनाईएगा हिंदी की बाते बहुत हो गई हो तो आप गणित की ओर चले? गणित में हम आज सबसे बहले कुछ खेल खेलते हैं और उनको आप कॉपी में नोट करना, ठीक है? हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज फिर सी नई संख्या की बारे में जानते हैं यह नई संख्या कौन सी है? जी हाँ, यह है 623 इसमें इकाई दाहाई और सेकड़ा क्या है? तो तीन इकाई है, दाहाई पर 20 और सेकड़े में 600 है इस तरह बनती है यह 623 तो यह तो हुई बात संख्या की आप देखते हैं, इस संख्या के बारे में कुछ नई रोचक बात है चलो बताओ, 623 इन संख्याओं से बड़ी है या चोटी? तो यह रही संख्या रेखा, इस संख्या रेखा पर लाल बिंदू क्या दिखा रहा है? 623 को और लाल बिंदू के बाएं तरफ की स्थती बताती है कि 623 से चोटी संख्याओं है और दाय तरफ 623 से बड़ी तो देखे, सबसे पहले 610 यह तो बाएं तरफ है, मतलब 623, 610 से बड़ा है और फिर 620, तो देखे, 620 यह भी 623, 620 से भी बड़ा है 645, अरे यह कहा पहुचा? यह पहुचा दाय तरफ इसका मतलब 623, 645 से चोटा हुआ और आप देखते हैं 690, 690 कहा? हाँ, यह भी दाय तरफ है इसका मतलब 623, 690 से भी चोटा है तो यह तो हुई बात बड़े और चोटे की अब आगे बढ़ते हैं, आगे आता है सम और विशम तो सम क्या होता है? चलो बताओ जी हाँ, सम मतलब 2 से बिभाजित और विशम मतलब जिसे 2 से बिभाजित नहीं किया जा सकता तो 623 क्या है? क्या इसे 2 से बिभाजित किया जा सकता है? चलिए देखते हैं 2 से बिभाजित किया जा सकता है यह जानने के लिए हम दो-दो के अंतर पे संख्याओं को लिखते हैं जैसे 602, 604, 606, 608, 610, 612, 614, 616, 618, 620 और इसी तरह आगे 622, 624, 626, 626, 626 और 630 अब देखें क्या यहाँ पर आपको दिख रहे है हमारी संख्याओं 623? नहीं, इसका मतलब 623 विशम है चलो अब बताओ, क्या 623 अब आजी संख्या है? सबसे पहली बात तो अबाजी संख्या होती क्या है? जिसे एक और स्वयम उसी संख्या के अलावा किसी भी संख्या से बेभाजित नहीं किया जा सकता वही होती है अबाजी संख्या चीके? तो 623 के बारे में देखते हैं 623 एक और स्वयम उसी संख्या के लावग किसी भी संख्या से बाज़ेत हो रही है या नहीं नहीं हो रही है इसका मतलब यह एक अभाज्य संख्या है तो इस तरह हमने आज 623 के बारे में जान लिया अगले वीडियो में एक नहीं संख्या के साथ मिलते हैं हैलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी चलिए आज एक खेल खेलते हैं यहां देखिए यह चोर चोरी करने आया है अरे यह तो भाग रहा है इसे पकड़ना होगा इसे पकड़ने के लिए हमारी पुलिस को गाड़ियों की मदद चाहिए पुलिस को गाणियां तभी मिलेंगी जब आप सही जवाब देंगे सारी सवालों का तो चलिए जल्दी जल्दी सही जवाब दीजे और पकड़वा दीजे चोर को जैसे ही आप जवाब देंगे चोर पकड़ जाएगा और अगर आपने जवाब नहीं दिये तो हमारी पुलिस चोर को पकड़ती ही रह जाएगी और चोर निकल जाएगा शुरू करते हैं पहला सवाल 16 बराबर 19 देखें क्या 16 19 होता है? नहीं न ये तो 16 है ये 19 नहीं है 19 के लिए 1 और 9 होना चाहिए इसलिए ये गलत है बहुत अच्छे आप देखिए 17 घटाव 12 बराबर 5 इसके लिए हमें 12 से 17 तक जाना होगा अगर 5 कदम चले तो ये सही हुआ 12, 13, 14, 15, 16, 17 बिर्कुल सही हम 5 कदम चले हैं इसका मतलब ये सही है 3817 में 3 का स्थानी अमान 300 है देखिए इकाई पर 7 है दहाई पर 1 यानिकी 10 होना चाहिए और सैकड़े पर 8 अर्था 100 होगा 800 और ये रहा 1000 3000 के स्थान पर है अर्था 3000 होना चाहिए यहाँ पर 300 है इसका मतलब ये गलत है अब देखिए 26 एक समसंख्या है समसंख्या वर जो दो दोगे पाइदार में आए या जो दो से पूरी तरह विभाजित हो जाए देखिए क्या 26 दो से विभाजित हो सकता है बिल्कुल 26 दो से पूरी तरह विभाजित होता है 13 की दो बार अगर हम पढ़ते हैं तेरा को, तो 26 आ ही जाता है, इसका मतलब ये सही है, अब बताइए इस संख्या में 5 का स्थान इमान 5000 है क्या, चलिए देखते हैं, 9 है इकाई के स्थान पर, दाई के स्थान पर 40, यनि 4, और सेकड़े पर 0 है, और ये 1000 पर है, इसलिए 5000 होना चा जोडने पर 1203 होते हैं, देखते हैं, देखें, इकाई पर 0 है, तो हम उन्हें वैसे ही लिखेंगे, अर्थात, इकाई और दाई पर 0 होना चाहिए, 6 और 6 12, मतलब ये गलत है, ये होना चाहिए था 1200, देखें, हमारी पुलिस चोर से भाग रही है अब, पुलिस को गाड़ी जो मिल गई है, अगली सवाल का जल्दी से उत्तर दीजिए, 600 और 500 जोडने पर 1104 होंगे, देखते हैं, इकाई पर 0 है, लिख देगे, दहाई का 0 भी और 6 और 5 को जोडने पर 11, थात, ये 1100 होना चाहिए, ये गलत जवाब है, आप देखिए, ये भिन्न का प्रश्न है, यह आपर कितने खंड हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, और ये 8 हैं, लेकिन कलर्फुल कितने हैं, रंग भरी हुए हैं 2, इसका मतलब हर में 8 और अंश में 2 होना चाहिए, 2 बटे 8 भिन्न होगी, 3 बटे 8 नहीं, अब फिर से एक और भिन्न का सवाल है, जल्दी से जबाब दीजिए, कितने 8 होगा, और रंगीं कितने हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, इसका मतलब ये सही है, अंश में 6 और हर पे 8 होगा, भिन्न होगी, 6 बटे 8, अब बताइए, कितने खंड हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ही हैं, और रंग भरे हुए, 3 हैं, इसका मतलब भिन्न, 3 बटा 8 होगी, बिल्कुल सही, इस तरह हमें सारे प्रश्णों के सही जवाब दिये हैं, और अब ये पुलेस चोर को पकड़ लेगी, ये गया चोर जेल के अंदर हम जीत गए, भिन्न के प्रकार आओ अब हम भिन्नों के प्रकार को समझते हैं, हमारे पास 3 प्रकार की भिन्ने हैं, जैसे 1 बटा 5, 2 बटा 5 और 3 बटा 5, इसलिए इन सभी भिन्नों में हर एक जैसा ही हैं, अब कुछ और भिन्ने देखते हैं, जैसे 2 बटा 5 और 3 बटा 7, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हर अलग-अलग हैं, इसलिए जब हर समान होते हैं, तो क्या होता है कि भिन्नों के तुलना करना आसान हो जाता हैं, यदि आप पहला उधारण देखते हैं, और 2 बटे 5 और 3 बटा 5 लेते हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि 3 बटा 5, 2 बटा 5 से बड़ा है, क्योंकि यदि हम किसी चीज के 5 बराबर हिस्से करें, और उसमें से 3 भाग लें, तो वो ज्यादा होंगे, और यदि आप उनहीं में से 2 बटा 5 और 3 बटे 7 है, अब यहाँ पर यह बताना मुश्किल है कि कौन बड़ा है, इसका अर्थ है, यदि मैं एक सेब को 5 बराबर भागों में काटती हूँ, और उसमें से 2 भाग खा लेती हूँ, और उतने ही सेब के 7 बराबर बराबर भागों में मैं 3 भाग खाती हूँ, तो कौन सा जादा होगा, यह बताना यहाँ पर मुश्किल है, इसलिए हम इन भिन्नों को समान और असमान भिन्न कहते हैं, जिनके हर समान होंगे, वो समान भिन्न हैं, और जिनके हर असमान होंगे, वे असमान भिन्न हैं, अब इनके अलावा भी हमारे पास कुछ भिन्निके प्रकार है आउ कुछ और उधारन देखते हैं अब इन चित्रों में बने इस वृत्व को देखो यह एक रोटी है अब अगर इस रोटी का चौथा भाग दिखाना है तो इसको कैसे दिखाएंगे? एक बटा चार और यदि मैं इसके दो भाग खाती हूँ तो कैसे दिखाएंगे? दो बटा चार और यदि मैं तीन भाग खाती हूँ तो वह तीन बटा चार लिखेंगे और यदि मैं सभी भाग खाती हूँ तो मैं कहूंगी कि मैंने पूरी रोटी खा ली अर्थाथ एक बटा एक या फिर एक यदि मैं एक से जादा खाती हूँ मान लो मैंने एक पूरी रोटी खाई और दूसरी रोटी का एक चौथाई भाग खाया तो मैं कहूंगी कि चार बटा चार एक बटा चार यानि जोडने पर मैं कह सकती हूँ पांच बटा चार इसलिए यदे हम इन बिन्नों को देखें तो हम पहले तीन उधारण में देख रहे हैं कि सभी में पूरे भाग में से कुछ कम है इसलिए इस प्रकार की बिन्नों को हम उचत बिन्न कहते हैं और यदे 4 बटा 4 और 5 बटा 4 की बात करें तो इसमें या तो पूर्ण वस्तु है या पूर्ण वस्तु से ज्यादा या हम कह सकते हैं कि 1 से ज्यादा है तो इन भिन्नों को हम अनुचित भिन्न कहते हैं इसलिए उचित भिन्न वे होते हैं जहां अन्श हर से छोटा होता है और अनुचित भिन्न वो होते हैं जहां अन्श हर के बराबर या फिर उससे बड़ा होता है अब हम उस भाग की बात करते हैं जहां हमने एक पूरी रोटी और दूसरी रोटी का एक चताई भाग लिया था इसको एक बार फिर देखते हैं हमें पता है कि यह एक अनुचित भिन्न है परन्तु हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं जैसे एक और एक चताई या फिर 4 बटा 4 लिखने की बजाए मैं 1 लिखू और यदि मैं ऐसा लिखूं कि 1 और 1 बटा 4 तो इसको हम मिश्रिद भिन्न कहते हैं इसलिए मिश्रिद भिन्न पूरी संख्या और उचद भिन्न का योग होता है इसलिए आप इसको अनुचिद भिन्न के रूप में लिख सकते हैं या मिश्रिद भिन्न में चैसा भी आप चाहें आओ कुछ और उधारन देखें यदि मेरे पास एक केला है और मैं इसका आधा भाग खाती हूँ तो मैं इसको 1 बटा 2 लिख सकती हूँ और यह एक उचिद भिन्न है परन्तु अगर मुझे बहुत भूख लगी है और मैं एक पूरा और दूसरे का आधा भाग खाती हूँ तो मैं इसे कैसे लिखूँगी? एक और एक बटा 2 तो यह मिश्रिद भिन्न है परन्तु मैं इसको 2 बटा 2 और 1 बटा 2 भी लिख सकती हूँ तो जोड़ने पर यह हो जाएगा 3 बटा 2 और यह एक अनुचिद भिन्न है इसलिए यहां हमने सीखा यह भिन्नों के कितने प्रकार होते है प्रकारों में जैसे समान हर और असमान और उसके बाद अनुचिद और उचिद भिन्ने तथा यह भी देखा इसलिए अनुचिद भिन्न को मिश्रिद भिन्न में लिखा जा सकता है हलो बज्चों आईए आज हम फिर से भिन्न की सवाल हल करेंगे बिन्न के सवाल हल करने के लिए पहरा उधारन लेते हैं उधारन है सोनू के पापा ने अपने चार बच्चों और भतिजों के लिए एक चॉकलेट खरीदा अगर सोनू के पापा ने सभी आठ बच्चों को समान टुकले दिये हो तो प्रतेक बच्चों को कितना हिस्सा मिलेगा ये रही चौकलेट और सोनू के पापने अपने चार बच्चों और चार बतीजों के लिए चौकलेट लिया है ये रहे और इसके क्या किये है आठ समान तुक्ड़े किये हैं कुछ इस तरह से हो गए 8 टुकड़े तो बताओ प्रत्य को यानि हर एक बच्चे को कितना हिस्सा मिलेगा तो देखिए सबसे पहले हमें पता करना होगा कि यह एक हिस्सा जो है इसे हम भिन्द में कैसे लिखेंगे देखिए खुल की यह कैसीं कितने हैं जी हाँ आठ है तो यह आठ हम इस पता का की नीचे की तरफ लिखेंग यह सीधी रिख़ा के जिसे उख हर कहेंगे और अब यह एक हिस्सा है एक हिस्सा उपर की टरफ यानि अन्श में तो यह हो गया 1 बटा हां इस प्रकार प्रत्तिक बच्चे को चोकलेट का एक बटा आट हिस्सा मिलने वाला है अब देखते हैं दूसरा शवाल सवाल है शुनिता अपने घर के आअगन को अलग-अलग रंगों से रंग कर उसे सुन्दर बनाने का सोच रही है सुनीता ने अपने घर के आंगन के बारा समान हिस्से इस प्रकाल किये हैं देखिए ये रहे आप वो सोच रही है कि इन में वो रंग भरे ठीक है तो देखिए ये हैं रंग भर दिये उसने रंग तो बताईए वह अपने घर के आंगन को इस तरह तो रं रही है बताईएगा फिर बताईए कि हाले रंग से कितने हिस्से को रंगेगी और पीली रंग से वह कितना हिस्सा रंग रही है शुरू करें सबसे पहले वाले प्रश्न से उससे पहले हमें पता करना होगा कि कुल आंगन की हिस्से कितने हैं देखिए आंगन की समान हिस्से कि इतने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाथ, छै, साथ, आड़, नो, दस, ग्यारा, और यह पुरे बारह हैं. ठीक है, तो हर हो गया हमारा बारह. अब बात करते हैं लाल रंग की. तो लाल रंग देखिए, यह है एक, और यह दो. इस तरह लाल रंग कितने हैं? दो है. तो लाल रं चलो अब बदाओ सुनीता कितने हिस्से को हरे रंग से रंगेगी वही चीज है हर में तो हमने 12 पहले लिख दिया अब हरा रंग है एक दो तीन और ये चार इस तरह चार हिस्से है ना हरे रंग की इसलिए कुल कितना हिस्सा हुआ चार बटा बारा हिस्सा हुआ अंगन का अब आते हैं तीसे सवाल पे सुनीता कितने हिस्से को पीले रंग से रंग रही है तो कुल हिस्सा हो गया उपर की तरफ वा रहा और अब देख सबसे ज्यादा हिस्ते में कौन औरंक रही है दोनों का उत्तार घूड के रखिएगा चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर सवाल है मोहन को अपने घर से स्कूल पहुचने के लिए 1000 मीटर पाप पैदल सफर करना पड़ता है अगर मोहन एक चौथाई चल कर थोड़ा आराम करता है तो वह कितने मीटर पर आराम करता है ये है भाई मोहन का घर ये जा रहे हैं मोहन स्कूल वो बना मोहन का स्कूल और ये घर से कितनी दूरी पर है 1000 मीटर की और ये एक चौथाई वो चल लेता है तो मीटर 1000 मीटर का एक चौथाई आखिर कितना होता है देखिए एक चौथाई का अर्थ होता है एक बटा चार तो एक हजार मीटर का एक चौथाई कैसे निकालेंगे एक हजार मीटर का एक चौथाई पराबर एक हजार मीटर गुना एक बटा चार एक से गुणा करेंगे तो एक हजार मीटर का वही कवही हो जाएगा एक हजार मीटर और ये हर में चार है इस तरह अगर हम इसे भाग देंगे तो ये 250 मीटर बचेगा इस तरह ये 1000 मीटर का एक चौथाई भाग कितना हुआ? 250 मीटर मतलब मोहन 250 मीटर पर ही क्या करता है? आराम करता है बहुत अच्छे तो हमने सवाल सीख लिए हैं अब ऐसे ही उदाहरण आप भी हल करिएगा हम फिर मिलते हैं बाई बाई किसी को बड़ा होकर डॉक्टर बनना है तो किसी को टीचर आपको बड़ा होकर क्या बनना है? मुझे तो सोलजर बनना है आज की स्टोरी ऐसी ही कुछ है चलिए सुनते हैं आज की स्टोरी इस स्टोरी के लेखक है डॉक्टर माधुरी पाई और डॉक्टर माधव जवान और चित्रकार है अलका खायर मोडे I want to be a farmer I will grow food I will work on a farm I want to be a milkman I will sell milk I will work in a dairy I want to be a barber I will cut hair I will work in a salon I want to be a policeman I will catch thieves I will work in a police station I want to be a doctor I will give medicine I will work in the hospital I want to be a tailor I will stitch shirts I will work in my shop I want to be a teacher I will teach I will work in a school I want to be a cook I will cook food I will work in a hotel I will work in a hotel Story सुनके तो मुझे अब farmer बनने का मन कर रहा है क्या आपने चुन लिया कि आपको क्या बनना है? नहीं चुना? तो स्टोरी दोहराइए और सोचे I want to be a farmer I will grow food I will work on a farm I want to be a milkman I will sell milk I will work in a dairy I want to be a barber I will cut hair I will work in a salon I want to be a policeman I will catch thieves I will work in a police station I want to be a doctor I will give medicine I will work in the hospital I want to be a tailor I will stitch shirts I will work in my shop I want to be a teacher I will teach I will work in a school I want to be a cook I will cook food I will work in a hotel तो बच्चों जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि आज हम लोग शुरू करेंगे जू शो तो चलिए शुरू करते हैं संजे गांधी जू आउट्रीच प्रोग्राम में आज हम आपको पानी में निवास करने वाली एक ऐसी प्रजाती के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका अस्तित्व संभवता हम इंसानों की उत्पत्थी के पहले से ही पानी में हो चुका था इसे हम मचली कहके पुकारते हैं इनी रंग बिरंगी मचलीयों के निवास थल को संजे गांधी जैविक उद्ध्यान में मचली घर के नाम से जाना जाता है जो देखने में बिलकुल मचली की तरह है यहां बने मचली घर में 44 अलग-अलग टैंक है जो 44 विभिन्न प्रजाती की रंगीन मचलियों का इठलाता, मचलता, शांदार संसार है जिसे देखकर किसी की आँखे आश्चर चकित रह जाती है जो 44 विभिन्न प्रजाती की आश्चर चकित रह जाती है आज लगवक जितने विजू हैं इंडिया में सब में चोटा या बड़ा एक्वेडियम है और पटना जू में भी इसी तरह का एक एक्वेडियम है जो काफी रमनीक जगा पर है यहां पर जो एक ओल्ड लेक है चारो तरफ आर्टिफिसियल लेक है उसके बीच में एक आइलेंड की तरह यह अवस्थित है और यह 1993 में इसका संचालन सुरू किया गया था और उसका जो बिल्डिंग है इसकी भी आकरती एक मचली की तरह बनाई गई है अभी ततकाल में पटना जू में एक्वेडियम में मेरीन फिसेस नहीं है लेकिन हम कोसिस कर रहे हैं कि इसको अप्ग्रेट करके मेरीन फिसेस को भी रखा जाए है और अच्छा से उसको कैसे है जे हंभी भी एकक्वेडियम क कीपिंग को परसिव किया जा सकता है उसको आछाल है जो भी तर्सक सीख सकते हैं जो मेन इस्पीसीज यहां पर है यलो पड़त हैं कार्प्स, इसके अलाबा टेक्सस है घृण टेट्रा है फिन जेबरा है सिल्वर सार्क है और टर्टल की भी वराइटी है पिरहाना है तो इस तरह से हम देखते हैं कि बहुत सारे कई सभ्यताओं के साहित्य, पितिहास और उनकी संस्कृति में मचलियों का विशेश थान है मचली घर एक ऐसी दुनिया है जो हर उम्र के लोगों को खूब भाता है यहां आने वाले बच्चों के लिए तो मानो यह अनूखी अनूखी दुनिया है अज़ाओं के लिए जाता है जारे के दिन में हम लोग हीटर लगाते हैं जिसका टमप्रेचर अठाइस डिग्री रहता है और मचली बिमार है तो उसको 30 डिग्री टमप्रेचर रखते हैं उसके लिए टेरा मैसिंग दवा जब बिमार परता है तो इंटिबाटिक दवा दिया जाता है झाल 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 जील के पास अवस्थित मचली गहर के चारो तरफ पेड़ लगाए गए हैं जो इसे खुबसूर्ती प्रदान करते हैं आज के कड़ी में बस इतना ही अगले एपिसोड में मिलेंगे फिर एक नए जानवर के इंक्लोशर के पास तब तक के लिए नमस्कार तो आशा करती हूं बच्चों आज के एपिसोड में आपने जरूर कुछ नहीं प्रदान करते हैं नया सीखा होगा तो घर पर रहें पढ़ते रहें बढ़ते रहें मिलते हैं अगले एपिसोड में बाई बाई बच्चों आढ़ते हैं बच्चों कि चे लो शूले तुम को तुपारे